साल की सबसे बड़ी पूर्णिमा, कार्तिक पूर्णिमा, चुपचाप यह जलाएँ एक दीपक, आपकी सात पीढ़ी धन से मालामाल हो जाएगी। दोस्तों, साल की सबसे बड़ी पूर्णिमासी, जिसे कार्तिक पूर्णिमा कहा जाता है, कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन आपको कुछ उपाय करने हैं। अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो आपके घर में कभी धन खत्म नहीं होगा। माता लक्ष्मी जी की भरपूर कृपा बनी रहेगी। यह साल में एक बार आती है और इस बार कार्तिक पूर्णिमासी है, वह भी 8 नवंबर दिन मंगलवार को। यह बहुत बड़ी पूर्णिमासी है, इसे देव दीपावली भी कहा जाता है। अगर कार्तिक पूर्णिमासी के दिन, चूँकि ये मंगलवार के दिन पड़ रही है, इसलिए और भी शुभ योग में पड़ रही है। इस बार के कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन कई दुर्लभ शुभ संयोग भी बन रहे हैं। ये बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण पूर्णिमासी है। इस दिन कई सारे शुभ योग बन रहे हैं। इस दिन आपको कुछ उपाय करने हैं। अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो भगवान की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। पूर्णिमा का दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी का दिन होता है। इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं। आपकी सभी समस्याओं का हल और समाधान होगा। जो भी आप चाहेंगे वह आपको मिलेगा। कार्तिक पूर्णिमासी को भगवान विष्णु जी की पूजा, तुलसी माता जी की पूजा, गौ माता की पूजा और भगवान शिव और पीपल वृक्ष की पूजा की जाती है। कार्तिक पूर्णिमासी का बहुत ही बड़ा महत्व होता है। जो लोग कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन भगवान विष्णु जी को तुलसी दल अर्पित करते हैं, उनको पुत्र और धन की प्राप्ति होती है। एक प्लेट में तुलसी दल और मंजरी रखकर शालिग्राम के सामने बैठ जाएँ। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र को बोलते हुए भगवान का स्मरण करें। शालिग्राम पर मंजरी समेत तुलसी जी के पत्ते अर्पण करने चाहिए। कार्तिक पूर्णिमासी वाले दिन गंगा स्नान का बड़ा महत्व होता है। इस दिन गंगा स्नान करें, किसी तीर्थ पवित्र नदी में स्नान करें। जो लोग कार्तिक पूर्णिमा पर गंगा स्नान करते हैं, उनके पितृ प्रसन्न हो जाते हैं, उनके सात जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं, उनके घर में स्वयं माता लक्ष्मी जी पधारती हैं। आज मैं आपको बताऊंगा एक दीपक और कपूर साधारण सा उपाय। अगर आप एक दीपक और कपूर का यह उपाय करते हैं तो जीवन की हर परेशानी, हर कष्ट, तकलीफ से निवारण हो जाएगा। हर कष्टों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। स्वयं माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु आपके घर में निवास करेंगे, उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। अगर आप इस दिन भगवान की पूजा करते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते हैं और कार्तिक पूर्णिमा के दिन हवन में आहुति देते हैं तो आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी।
अब मैं आपको लगातार उपाय बताने जा रहा हूँ, आपको यह उपाय करने हैं। सबसे पहला है, कार्तिक पूर्णिमा के दिन जो लोग पीपल वृक्ष के नीचे दीपदान करते हैं, यानी दीपक जलाते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती है। कार्तिक पूर्णिमा वाले पूर्णिमा वाले दिन पीपल वृक्ष के नीचे 108 बत्ती जलाएँ या फिर 108 दीपक जलाएँ, या फिर नहीं है संभव तो एक दीपक भी जलाएँ आप। उसमें आप ज़रूर एक कपूर डाल दें या फिर आप चाहें तो दो लौंग डाल दें और सात बार परिक्रमा करें पीपल वृक्ष की। परिक्रमा करते हुए कच्चे सूत का धागा लपेटें और आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए ज़रूर आप यानी कि परिक्रमा करें। कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन तुलसी मात्र के सामने चारों तरफ़ दीपक जलाएँ। जहाँ तुलसी का पौधा हो, वहाँ पर चारों कोने पे दीपक ज़रूर जलाने चाहिए। तुलसी माता की ग्यारह बार परिक्रमा करनी चाहिए। ऐसा करने से हर परेशानी का निवारण हो जाएगा, मनोकामना पूरी हो जाएगी। अगला उपाय है, कार्तिक पूर्णिमा के दिन गौ माता की पूजा करनी चाहिए। जो लोग कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन गौ माता के सामने यानी कि गौ माता के गौशाला में दीपक जलाते हैं, उन्हें सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और रोटी भी खिलानी चाहिए, खीर बनाकर उन्हें खिलाना चाहिए, उनको पुत्र की प्राप्ति होती है। सुख समृद्धि, ऐसो आराम की प्राप्ति होती है, उनके शत्रु उनसे भय खाते हैं और उनके सारे कर्ज खत्म हो जाते हैं। कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन जो लोग भगवान कृष्ण की 108 बार यानी कि उनके मंत्रों का जाप करते हैं और उनके प्रतिमा की परिक्रमा करते हैं, भगवान श्री कृष्ण की कृपा सदैव उस घर में बनी रहती है, उनकी सभी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती है। जो लोग कार्तिक पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु जी को तुलसी दल और केला अर्पित करते हैं, उनकी सारी मनोकामनाएँ पूर्ण हो जाती है। जो लोग भगवान विष्णु जी के सामने कार्तिक पूर्णिमा के दिन कपूर से आरती करता है, उसके शरीर निरोग उसका रहता है और उसके ऊपर माता लक्ष्मी प्रसन्न रहती हैं। चूँकि यह साल की सबसे बड़ी पूर्णिमा कार्तिक पूर्णिमा, इसे देव दीपावली भी कहा जाता है, तो इसलिए इस दिन आप अपने घर में यानी कि पूरे घर में अपने मुख्य दरवाजे के पास दीपक जरूर जलाएँ। आप अपने पूजा स्थान पर दीपक जलाएँ, मुख्य द्वार पर और आँगन पर, छत पर, यानी पूरे घर में इस दिन दीपक जरूर जरूर जलानी चाहिए। खासकर एक दीपक अपने मुख्य दरवाजे के पास जरूर जलाएँ, इससे माता लक्ष्मी कृपा बरसती है और सात पीढ़ी तक धन की कमी नहीं होती है। सात पीढ़ी तक धन से मालामाल बन जाते हैं। इसलिए इस दिन कार्तिक पूर्णिमा के दिन पूरे घर में दीपक जरूर जलाएँ। खासकर एक दीपक आप अपने मुख्य दरवाजे के पास जलाएँ जरूर, जो पूरी रात जलता रहे। तो इस प्रकार से दीपक का खास महत्व है कार्तिक पूर्णिमा के दिन, और कार्तिक पूर्णिमा का दिन बहुत ही खास रहता है। तो आप सबसे पहले हाथ पैर धोकर और स्वच्छ होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें, माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करें, भगवान विष्णु जी की। फिर आप दीपक को जला करके उसकी बाती को आप उत्तर दिशा की ओर मुख करके मुख्य दरवाजे पर जरूर रख दें। ऐसा करने से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, उसमें चाहे तो आप एक कपूर भी डाल सकते हैं या लौंग डाल दें तो विशेष लाभ होगा। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। जय माँ लक्ष्मी।